हाय फ्रेंड्स, आज मैं कंपेयर करने वाला हूं Dimensity 7300 versus compare है Dimensity 7020। तो आज देखते हैं कि दोनों ही प्रोसेसर के बीच में कितना डिफरेंस होता है। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. वीडियो को स्टार्ट करता हूं तो सबसे पहले बात करते हैं अनाउंस डेट की। 7300 अनाउंस किया गया था जून 2024 में एंड Dimensity 7020 मई 2023 में अनाउंस किया गया है। दोनों का इंस्ट्रक्शन सेट सिमिलर है, आर्म वर्जन 8.2a पे आते हैं। सीपीयू आर्किटेक्चर को देखा जाए तो दोनों ही जो प्रोसेसर हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। Dimensity 7300 में 4 परफॉर्मेंस कोर 2.5 गीगाहर्ट्ज पे clock Cortex A78 and 4 battery efficiency core 2 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A55 देखने को मिलेगा। वहीं पे Dimensity 7020 में 2 परफॉर्मेंस कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज पे clock Cortex A78 and 6 battery efficiency core 2 gigahertz पे क्लॉक कॉर्टेक्स A55 देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नंबर ऑफ परफॉर्मेंस कोर ज्यादा है Dimensity 7300 में एंड इसकी फ्रीक्वेंसी भी बेटर है परफॉर्मेंस कोर की, जिसकी वजह से यहाँ पे single core and multi core performance में Dimensity 7300 ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस निकालेगा। एक बार सीपीयू फ्रीक्वेंसी को फिर से देखिए, Dimensity 7300 2500 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक है, वहीं पे Dimensity 7020 2200 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक है। फैब्रिकेशन की बात की जाए तो जिसका फैब्रिकेशन जितना स्मॉल होता है वो प्रोसेसर उतना ही बेटर बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर होता है। तो Dimensity 7300 4 nanometer TSMC के साथ बना हुआ प्रोसेसर है एंड 7020 6 नैनोमीटर TSMC के साथ है। दोनों ही TSMC है, ये अच्छी बात है, but better battery efficient 7300 है। एंड ग्राफिक्स वाले पार्ट को देखा जाए तो Dimensity 7300 में आता है माली G615 MP2, जिसका आर्किटेक्चर वॉलहॉल जनरेशन 4 है। एंड 7020 में आता है IMG BXM 8256, जो कि Dimensity 930 में भी देखने को मिला था एंड जिसका आर्किटेक्चर पावर VR है। यहाँ पे जीपीयू फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो Dimensity 7300 900 मेगाहर्ट्ज पे क्लॉक हो सकता है, जबकि 7020 900 मेगाहर्ट्ज पे ही क्लॉक है। मेमोरी टाइप में देखा जाए रैम टाइप को तो दोनों ही जो प्रोसेसर हैं वो सिमिलर हैं। LPDDR5 को सपोर्ट करते हैं, 3200 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी रखते हैं एंड मैक्सिमम बैंडविड्थ 51.2 गीगाबिट्स पर सेकंड के साथ रहते हैं। वहीं पे स्टोरेज टाइप भी सिमिलर है, UFS 3.1 का दोनों में सपोर्ट देखने को मिलेगा, मतलब रीड एंड राइट स्पीड भी सिमिलर रहती है। अब देखा जाए गेमिंग ग्राफिक्स को तो सबसे पहले बात करते हैं फ्री फायर मैक्स की। यहाँ पे Dimensity 7300 जिसका डेटा मैंने लिया है iQOO Z9s से, यहाँ पे जो आपको FPS देखने को मिलेगा वो 60 FPS है एंड इसमें मैक्सिमम ग्राफिक सपोर्ट जो देखने को मिलेगा वो मैक्स के साथ हाई रहता है, जबकि एनर्जी वाले वेरिएंट पे आपको 90 FPS BGMI, COD and Free Fire में देखने को मिल जाता है। एंड Dimensity 7020 जिसका डेटा मैंने Motorola G54 से लिया है, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा 40 FPS and graphic support में मैक्स के साथ हाई का ही ऑप्शन देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट देखा जाए BGMI मतलब बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया को, यहाँ पे 7300 सपोर्ट करता है 60 FPS and maximum graphic support में HDR के साथ अल्ट्रा का सपोर्ट करता है, जबकि जो 7020 है ये सपोर्ट करता है 40 FPS and maximum graphic support में HD के साथ हाई सपोर्ट करता है। वहीं पे जो Realme Narzo 70 Turbo आया है उसमें आपको अल्ट्रा HDR के साथ अल्ट्रा का सपोर्ट देखने को मिलेगा। प्रोसेसर सेम है बट उसे गेमिंग के लिए थोड़ा ट्वीक कर दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल को। तो कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल में 7300 सपोर्ट करता है 60 FPS and maximum graphic support में वेरी हाई के साथ वेरी हाई का सपोर्ट करता है एंड 7020 सपोर्ट करता है 40 FPS and maximum graphic support रहता है हाई के साथ मैक्स का। Video capture and video playback को देखा जाए तो 7300 सपोर्ट कर सकता है 4K at the rate thirty FPS का वीडियो कैप्चर एंड प्लेबैक, वहीं पे 7020 2K at the rate thirty FPS का ही वीडियो कैप्चर एंड प्लेबैक कर सकता है। दोनों का डिस्प्ले रेजोल्यूशन सिमिलर है, 2520 इंटू टेन एटी पिक्सल्स का सपोर्ट करते हैं। एंड यहाँ पे Dimensity 7300 में MediaTek APU 655 वाला NPU देखने को मिलेगा। कुछ चीजें बेसिक कनेक्टिविटी में देखी जाए तो दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो 5G सपोर्ट करते हैं। 4G सपोर्ट में LTE category 21 and LTE category 18 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी 5.4 एंड 5.3 की होगी। वाईफाई टेक्नोलॉजी में वाईफाई 6 एंड वाईफाई 5 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ज्यादा बेटर कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलेगी 7300 में। बेंचमार्क स्कोर बताता हूँ तो सबसे पहले गीक बेंचमार्क को देखते हैं, उसके बाद Antutu benchmark and 3D benchmark को देखेंगे। तो गीक बेंचमार्क सिंगल को परफॉर्मेंस टेस्ट पे Dimensity 7300 1043 का स्कोर करता है, 2.5 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक कॉर्टेक्स A78 आता है इसमें एंड 7020 884 का स्कोर करता है, इसमें 2.2 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक कॉर्टेक्स A78 ही आता है। लेकिन अगर आप मल्टी कोर परफॉर्मेंस को देखेंगे तो डिफरेंस थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ परफॉर्मेंस को Dimensity 7300 में 4 है एंड 7020 में दो ही परफॉर्मेंस के कोर आते हैं। तो 7300 का स्कोर 3000 आता है, जबकि 7020 का स्कोर 2291 आता है। Antutu बेंचमार्क नंबर को देखा जाए तो Antutu benchmark number Dimensity 7300 का आता है 6,34,000, जबकि अगर आप Dimensity 7300 एनर्जी का स्कोर देखेंगे तो वो 7,50,000 का आता है। यहाँ पे 7300 का जो जीपीयू स्कोर है वो 1,49,000 एंड जो एनर्जी वेरिएंट है इसका वो है 1,51,000 का स्कोर आता है इसमें। एंड Dimensity 7020 का स्कोर आएगा 4,70,000, जिसमें इसके जीपीयू का स्कोर 80,000 रहता है। मतलब यहाँ पे परफॉर्मेंस में काफी डिफरेंस देखने को मिलेगा। एंड 3D बेंचमार्क स्कोर को देखा जाए तो 3D बेंचमार्क में जो माली G615 MP2 आता है Dimensity 7300 में, ये लिटरली काफी पावरफुल है IMG BXM के सामने।
फाइनल देखा जाए कि डिफरेंस कितना बना, तो जो सीपीयू परफॉर्मेंस है उसमें Dimensity 7300 स्कोर करता है 46 एंड 7020 36 का स्कोर करता है। तो डिफरेंस सबसे पहले इसलिए बन रहा है क्योंकि यहाँ पे number of performance core Dimensity 7020 में कम है, फ्रीक्वेंसी कम है एंड ये 6 नैनोमीटर टीएसएमसी पे बना है। ग्राफिक्स वाले पार्ट की बात की जाए तो Dimensity 7300 का स्कोर आता है 38 एंड 7020 का स्कोर आता है 22। बैटरी लाइफ को देखा जाए तो बैटरी लाइफ में मैंने बार बार रिपीट किया है कि 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी होने की वजह से 7300 बेटर रहेगा, 94 का स्कोर करेगा एंड 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी की वजह से 7020 84 का स्कोर करेगा। फाइनल विनर को देखा जाए, मतलब TechRoom स्कोर को देखा जाए तो 7300 51 का स्कोर करता है एंड 7020 42 का स्कोर करता है। 7300 में आपको number of performance core better रहेंगे, जिसकी फ्रीक्वेंसी भी बेटर रहती है, जीपीयू बेटर रहता है, बेटर गेमिंग ग्राफिक्स प्रोवाइड कर सकता है, 4K at the rate thirty FPS का support video capture and playback में भी मिलेगा, एनपीयू बेटर रहता है, कनेक्टिविटी में 4G support, 5G support, Bluetooth and WiFi सब में ये बेटर रहता है। तो ओवरऑल सब कंक्लूड करके देखेंगे तो Dimensity 7300 काफी बेटर एस्पेक्ट में आता है। तो अगर आप इन दोनों प्रोसेसर रिलेटेड कोई भी स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं तो अपने एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि जो मेरी वीडियो देखने आ रहा है उसकी हेल्प हो सके। या फिर अगर आप इन दोनों प्रोसेसर रिलेटेड कोई भी स्मार्टफोन बाई करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप उस लिंक के थ्रू बाई कीजिएगा तो उससे मेरी हेल्प होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.